सो हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज बात करते हैं LRDI के एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है pie charts. ठीक है, अ, तो basically this is also a graphical method to represent a data. तो उसमें pie charts कैसे बनते हैं एक बार देख लेते हैं और एक सेट भी करेंगे उसके ऊपर। ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल कुछ ना कुछ सेट आपको टेबल्स के मिल ही जाते हैं, उस तरह से pie charts का डेटा रिप्रेजेंटेशन आना भी काफ़ी कॉमन और काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी रहती है उस चीज़ की। कई बार इन कॉम्बिनेशन आता है, मतलब एक टेबल बनी होगी, एक pie चार्ट बना होगा, या ओनली pie चार्ट वाले क्वेश्चन भी आ सकते हैं। और समझना बहुत सिंपल है इसको और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। बेसिकली एक तरह का सर्कुलर रिप्रेजेंटेशन होता है इस तरह से, और इसमें एक फ़ायदा होता है, मतलब जैसा आपको पता ही होगा, जब हम टेबल फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं तो हमें सारी एंट्रीज दिखती हैं, ठीक है, पर उनका रिलेटिव कंपैरिजन नहीं पता होता है कि भाई टोटल में से किस प्रपोर्शन में ये सब चीजें हैं। ठीक है, क्लियर है। जैसे पाँच लोगों ने खर्चे करे, मार्केट में शॉपिंग करी, टोटल खर्चे में से कितना परसेंटेज या प्रपोर्शन किसका है ये हमको टेबल में नहीं दिखता, पर pie chart is very useful for this purpose. मतलब डेटा तो यहां पर भी है, पर यहां पर एब्सोल्यूट डेटा नहीं, रिलेटिव कंपैरिजन काफी अच्छी तरह दिखता है और ये सबसे बड़ा फायदा है इस चीज का। ठीक है, and how do we do that. मान लो पांच लोग खर्चे हैं, टोटल निकाल लो और सबका प्रपोर्शन कितना है परसेंटेज वाइज, उसको फिर आप पूरे सर्कल में रिप्रेजेंट कर दो, आराम से कहानी हो जाएगी। ठीक है, इस तरह से बना होता है, अलग-अलग कलर दिए होते हैं, एग्जाम में आपने देखा ये pie चार्ट। ठीक है, तो इस तरह से पर्सन वन, पर्सन टू, पर्सन थ्री, फोर, इस तरह से पूरा होता रहता है। तो ये तो उसको बनाने का तरीका हो गया कि भाई टोटल के हाथ कितना हिस्सा आपका है वो आप देख सकते हो। अब यहाँ पे, अ, pie चार्ट को रीड करना भी बहुत सिंपल है, इसके दो तरीके होते हैं। ठीक है, या तो आप डिग्री के हिसाब से रीड करो या परसेंटेज के हिसाब से रीड करो। पूरा pie चार्ट कितने का है वो अक्सर सवाल में दिया होता है, ठीक, कि पूरा pie chart for example this entire pie chart represent ten thousand rupees, जिसमें पांच छह लोग के खर्चे के हिस्से दिए हुए हैं। तो total is always given to us, sometimes not given तो वो फिर सॉल्व करवा के निकलवा लेते हैं। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा यहां पे या तो आप डिग्री की हेल्प ले लो या परसेंटेज की हेल्प ले लो। पूरा सर्कल 360 डिग्री का है तो this is equal to hundred percent of the value. कुछ परसेंटेज जो काफी कॉमन आते हैं वो एक बार देख लीजिए भाई। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं टेन परसेंट तो वहां वो कहां मिलेगा आपको 36 डिग्री पे। ठीक है, उसी तरह से 18 डिग्री will represent five percent. ये कुछ कॉमन डिग्रीज है जो कुछ सवाल में सीधे आ सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल पर्सन वन और यहां पे हो सकता है लिख-, लिखा रहा है 36 डिग्री। ठीक, तो कुछ डिग्रीज जो काफी कॉमनली यूज होती हैं तो उनका परसेंटेज आपको निकालना ना पड़े और जल्दी सब सीधे सॉल्व कर दो, उसके लिए मैं बता रहा हूं आपको। ठीक है, क्लियर है बात, कोई डाउट तो नहीं है इसमें। 15% कैसे बनेगा, आप यहाँ 54 डिग्री कर दो। 20% बनेगा 72 डिग्री, तो 72 डिग्री दिया है तो 20% सीधे मान लेना आप, वन बाय फाइव कर देना। ठीक है, क्लियर।
आप 25% की बात करते हैं तो वन फोर्थ वैसे ही कर दो 90 डिग्री राइट एंगल पे 25% पूरे का वन फोर्थ, क्लियर ही है। एक और देख लो बस कि अगर आपने इसको कर दिया 108, ठीक है, तो ये हो जाएगा 30%। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है इसमें, सिंपल है। या फिर आप इसका डबल कर दो 54 का तो भी आपको मिल जाएगा। तो ये कुछ कॉमनली यूज वैल्यूज है, सीधा कन्वर्जन करना है तो कैसे करोगे आप, इधर देख लो, यहाँ पे 100% है 360 डिग्री के बराबर, जीरो जीरो कैंसिल किया आपने, आ, ये आ, आपने 2 से कर दिया 5 और ये हो गया 18, यहाँ पे जो आप देख रहे थे। अगर इस वाले से आप फैक्टर बनाना चाहोगे तो फैक्टर कुछ ऐसा बनता है that 1 degree is equal to five by eighteen percent. तो अगर आपको डिग्री से परसेंटेज पे जाना है तो फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई करना और परसेंटेज से डिग्री पे जाना है, ठीक है, डिग्री से परसेंटेज पे जाना है तो फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई करना, पर अगर परसेंटेज से डिग्री पे जाना है तो एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करना। तो कन्वर्जन फैक्टर ये रहे, पर कुछ कॉमनली यूज वाले मैंने आपको बता दिए। अब एक सेट पे जाने से पहले एक आखिरी बात और सुन लो, अ, कब हमें डिग्री या परसेंटेज के इस्तेमाल करने चाहिए और कब हमें एब्सोल्यूट वैल्यूज निकालनी चाहिए इन हिस्सों की। देखो अगर आंसर में एब्सोल्यूट वैल्यू पूछी है तो एब्सोल्यूट वैल्यू निकालो। जैसे इसका पूछा है, मान लो ये 90% होता है वन फोर्थ के आसपास, तो टोटल जितना भी सर्कल 10,000 है उसका वन फोर्थ करना। हो सकता है कई बार रेशियो पूछे, दो ग्राफ आपस में कंपेयर करवा दे, विल सी that, ठीक है। For example cost per unit में दोनों ग्राफ कंपेयर होते हैं, पर अगर आपस में सिर्फ कंपैरिजन पूछ रहा है और एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं पूछ रहा है तो फिर एब्सोल्यूट वैल्यू में कन्वर्जन भी कई बार जरूरी नहीं होता। आप डिग्री टू डिग्री कंपैरिजन या परसेंटेज टू परसेंटेज कंपैरिजन भी कर सकते हैं, ठीक। अब सवाल में या तो डिग्री देगा उसके हिसाब से या परसेंटेज उसके हिसाब से, ठीक है। तो दोनों में से कोई एक चीज दी होती है। कई बार ऑब्जर्वेशन की हेल्प भी लेता है कि कौन सा पार्ट, कौन सा pie वाला एरिया बड़ा है, कौन सा छोटा है, ठीक। पर अगर सिर्फ कंपैरिजन की बात है तो सिर्फ डिग्री, परसेंटेज या ऑब्जर्वेशन की हेल्प ले सकते हो, एब्सोल्यूट वैल्यू निकालने की जरूरत शायद ना पड़े। तो ये कुछ बेसिक्स है इसके बारे में। बाकी फ्रेंड सिंपल तरीका है, कोई बहुत टेंशन की बात तो है नहीं। Just out of many possible ways to represent a data, this is one of them. तो कोई खास इसमें अंतर नहीं होगा। एक सेट करते हैं, ठीक है। अ, मैं, मैं सर्च कर रहा था कि कौन से सेट, काफी सेट्स हैं, पर मैं चाह रहा हूँ, देखो रिसेंट कैट वाले ना हम लोग काफी कर चुके हैं, आपने कई और जगह भी देखे होंगे, तो कुछ पुराने you know cat के उस मैजिकल बॉक्स से, क्योंकि पहले भी बहुत बेहतरीन सवाल आते थे, अ, वहाँ से एक बहुत बढ़िया सेट मिला मुझे cat 2001 का, ठीक है, अ, जिसमें pie chart का ही यूज यहाँ पे करा गया है, ये आप देख सकते हो। अ, और फिर सवाल में फॉलोअप में ये रहा, ठीक, ये रहे पांच, अ, तीन सवाल। तो आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लो थोड़ा स्क्रीन को छोटा करना पड़ेगा उसके लिए। ये सवाल है, स्क्रीनशॉट ले लो। ये pie chart, pie chart यहाँ पे भी दिया है तो यहाँ पे इसी का स्क्रीनशॉट ले लो। दो शीट का ट्राई कर लो एक बार, तीनों क्वेश्चंस के आंसर निकाल लो, फिर मैं सॉल्व कर रहा हूँ, फिर आप सोल्यूशन बाद में देखना। आइए अपन अब सॉल्व करें इसको। चलिए, तो answer the question based on the pie charts given. Chart one क्या रिप्रेजेंट करता है? Distribution of crude oil transported through different modes over a specific period of time. Total दे रखा है, मतलब ये जितना वॉल्यूम टोटल कितना है 12 मिलियन टन, ठीक है, और यहां परसेंटेज में दे रखा है। फॉर एग्जांपल अगर हम देखें रोड, ये किसका है, पाइपलाइन, पाइपलाइन टोटल का 49%, मतलब पाइपलाइन की एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगी, 12 मिलियन टन का आप 49% निकाल दो, ये, ये पाइपलाइन से वॉल्यूम मिलियन टन्स में ट्रांसपोर्ट होती है, और परसेंटेज वैल्यू यहां पे दे रखी है। हो सकता है डिग्री दे के रखता तो कन्वर्जन पता है आपको, पर यहां परसेंटेज दे दिया, अच्छी बात है, ठीक है। उसी तरह से एयर का देखोगे आप तो 11%, मतलब 12 मिलियन टन का 11% कर दो आप, सिंपल है, ठीक है। Chart two shows distribution of cost of transporting this crude oil. उसकी कॉस्ट, यहां पे वॉल्यूम की बात कर रहा है, यहां पे कॉस्ट की बात कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल पाइपलाइन 65% और दे रखा है कितना, टोटल कॉस्ट 30 मिलियन रुपीस, दोनों pie charts का टोटल दे रखा है। तो 30 मिलियंस में अगर आप 65% निकाल लो, ये टोटल कॉस्ट है पाइपलाइन से ट्रांसपोर्टेशन करने की। शिप का 10% है, 30 मिलियन का आप 10% निकाल दो, 3 मिलियन, ठीक है, क्लियर। ये हो जाएगा total cost of transportation by ship. तो देखो जानकारी आपके सामने है, वैल्यू कैलकुलेट करना में बता दिया मैंने आपको, आप क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। तो मतलब मोटा मोटा बात समझ में आ रही है ना, कितना सिंपल सा हिसाब है यहाँ पे। आइए क्वेश्चन के हिसाब से let us सी क्या पूछ रहा है। तीन सवाल है। अ, पहला सवाल, the cost in rupees per ton of oil moved by rail and road happens to be रफली। अब यहाँ रेल और रोड कहाँ है, रेल और रोड, हम्म, ये रहे दोनों, रेल रोड रेल रोड, इनकी बात कर रहा है। कई बार एंटिटीज कंबाइन करवाता है, आप देख ही सकते हो यहाँ पे। तो कॉस्ट पूछ रहा है इन रुपीज पर टन, मतलब पर यूनिट की बात चल रही है, मतलब कि इधर से कॉस्ट, एक, एक बार ध्यान रखना, रुपीज पर टन पूछ रहा है, तो पहले यहां से इनका टोटल लिख दूं मैं, 30 मिलियन रुपीज है ये, ठीक है, और ये है 12 मिलियन टन, 12 मिलियन टन्स, ठीक है। तो आपसे कॉस्ट पूछा है पर वॉल्यूम, मतलब कि दोनों को डिवाइड करोगे तो रुपीस पर टन में पूछा है, तो प्लीज ध्यान रखना पहले वॉल्यूम नहीं, ऊपर कॉस्ट आएगी नीचे वॉल्यूम आ जाएगी। चलो करते हैं सॉल्व। अब एक बात बताओ फ्रेंड्स, In this question rail और रोड का हमें पर यूनिट कॉस्ट चाहिए। Do we need to convert the things to absolute values या सिर्फ परसेंटेज में काम चल जाएगा? नो, you will need. पता है उसका रीजन क्या है? अब आप बोलोगे सर इनका कंबाइंड परसेंटेज लो, इससे डिवाइड कर दो, परसेंटेज परसेंटेज कैंसिल हो गया आपस में, पर दोनों का टोटल अलग है। अगर दोनों का टोटल सेम होता ना, टोटल कॉस्ट और टोटल वॉल्यूम, तो फिर हम टोटल को अवॉइड कर सकते थे, पर दोनों का टोटल अलग है, इसलिए हमें एब्सोल्यूट लेना पड़ेगा। चलो इधर देखते हैं, आ, दोनों को कंबाइंड ट्वेल्व प्लस सिक्स कितना हो गया, eighteen percent. Eighteen upon hundred into something में नहीं करूंगा क्योंकि अपॉन हंड्रेड कॉस्ट वाले pie chart में भी होगा और वॉल्यूम वाले में भी होगा, तो सिर्फ एटीन काफी है। और ये थर्टी का आपने एटीन परसेंट निकाल लिया, सौ दोनों में कैंसिल होगा तो अब इसे हटा दो आप। इधर कंबाइन करो, कहाँ गया रेल रोड, ये रहा, twenty two plus nine thirty one percent of twelve, सौ सौ कैंसिल हो तो उसको हटा दो आप, ठीक है। ऊपर आएगा मिलियन रुपीज, नीचे आएगा million ton, million million cancel हो गया और टन पर रुपीज। थोड़ा ध्यान रखना फ्रेंड्स, यहां दोनों में मिलियन का एलिमेंट था, अगर ये मिलियन का एलिमेंट नहीं है तो हो सकता है कुछ वैल्यूज उसमें भी कैंसिलेशन में बच जाए, तो यूनिट्स का प्लीज स्पेशल ध्यान रखना, खासकर सवाल अगर टीटा फॉर्म में दिया है तो we'll have to be careful. बस इतना है, सवाल सॉल्व कर लो। अप्रोक्सीमेटली देखेंगे फ्रेंड्स, अगर ये तीस से तीस में कैंसिल कर लो अप्रोक्सीमेटली, तो ये थ्री बाई टू मतलब लगभग वन पॉइंट फाइव के आसपास आ रहा है, थोड़ा उससे छोटा आएगा क्योंकि हमने डिनोमिनेटर थर्टी वन था उसको थर्टी मान लिया, तो वन पॉइंट से थोड़ा कम। तो अब यहाँ ध्यान से देखोगे आप, रफली पूछा भी है, वन पॉइंट फाइव के आसपास कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो बी ऑप्शन आप बिंदास मार्क कर दो, कहानी खत्म, ठीक है। थोड़ा मैं आपको समझाता हूँ कि माइंड कैसे प्रोसेसिंग होनी चाहिए, इसलिए इतनी बातें करता हूँ। एग्जाम में तो आप दस दस सेकंड में आंसर निकाल लोगे एटलीस्ट इस चीज का, ठीक है, not for every set but for this set तो काम बन ही रहा है। From the chart given it appears that अपने को चीपेस्ट मोड निकालना है, चीपेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। अब क्या करें, देखो फ्रेंड्स, अब हमें यह करना है, अब आपको एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं पूछी, कंपैरिजन पूछा है। मान लो आप पाइपलाइन की बात कर रहे हो तो यहां पे आप लोगे sixty five percent of thirty million और यहां लोगे आप forty nine percent of बारह मिलियन टन्स, ठीक है। ये दोनों टोटल हर केस में सेम रहने वाले हैं, तो कंपैरिजन में आप परसेंटेज की भी वैल्यू, मतलब अपॉन हंड्रेड जो करते हो तो पहले कैंसिल कर दिया, और ये इन दोनों की वैल्यू भी खत्म हो जाती है। You just have to compare now, you don't need exact values. तो आप सिर्फ यहां के परसेंटेजेस लेते चलो, बाकी चीजें हर रेशियो में सेम रहेंगी, तो यहां एब्सोल्यूट की जरूरत नहीं है आपको। समझ रहे हो ना कहां कितनी मेहनत करनी है, इसका जजमेंट होना बहुत जरूरी है। चलो कंपेयर करते हैं, ये तो आंसर आ गया था अपना पहला वाला। चलो भाई, तो पहले पाइपलाइन का ले, चलो सब लिख लेते हैं पहले। Sixty five by forty nine है, दिस इज पाइपलाइन. उसके बाद लाल वाले में अपन को टेन बाय नाइन दिख रहा है, ग्रीन वाले में सेवन बाय इलेवन दिख रहा है, उसके बाद सिक्स बाय ट्वेंटी टू दिख रहा है, ये ट्वेल्व बाय नाइन दिख रहा है। एक बार ध्यान दिया आपने, चीपेस्ट पूछ रहा है तो चीपेस्ट मतलब कॉस्ट पर यूनिट। यहाँ पे अगर आप देखोगे कॉस्ट पर यूनिट, भाई चीपेस्ट पैसे के हिसाब से, तो पैसे वाला एलिमेंट ऊपर आएगा, कॉस्ट वाला एलिमेंट ऊपर आएगा, तो उल्टा मत कर देना, क्योंकि यहाँ पे ना कॉस्ट वाला pie chart बाद में दिया है, वॉल्यूम वाला पहले दिया। आप में से कई लोग बोलेंगे सर हाँ ये तो पता है, कई बार इसमें डाउट हो जाता है, तो थोड़ा केयरफुल रहना पड़ेगा। अब देखो फ्रेंड्स, जो वैल्यू एक से ऊपर है उनको तो हटा ही दो, बस दो वैल्यू नीचे की बचती है, इन दोनों में कंपेयर कर दो। इन दोनों में देखोगे आप डिनोमिनेटर एक से कम किया पर, सॉरी न्यूमरेटर आपने वन यूनिट से कम किया पर डिनोमिनेटर डबल ही कर डाला आपने, तो ये वैल्यू डेफिनेटली लोएस्ट है, definitely lowest. Six by twenty two किसका था? सिक्स बाय ट्वेंटी टू ये वाला, ये कौन है? Road, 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 A option mark कर दिया, खत्म, ठीक है। और एक बात और, कॉस्ट पर टन की दोबारा बात कर रहा है, अगर शिप, एयर और रोड वाले कॉस्ट पर टन को आप पी क्यू आर बोलते हो तो उनका रिलेटिव ऑर्डर जानना चाह रहा है, तो ship, air, road, ship, air और रोड की बात कर रहा है यहाँ पे, इसको पी बोलेगा, इसको क्यू बोलेगा, इसको आर बोलेगा, ठीक है। अ, ये बोल रहे हैं examiner P Q R, ship air road, सही है ना? हाँ। अ, इनमें से ऑर्डर निकालना है। शिप का कितना वैसा पहले निकाला है अभी, पर दोबारा देख लीजिए क्योंकि स्पेसिफिक नाम से पूछ लिया। शिप का रेड वाला था ना ten by nine, okay. Air वाला कितना था? एयर कहाँ गया? ग्रीन वाला ना, सेवन बाय इलेवन। और रोड का तो अपन ने भी निकाला था सिक्स बाय ट्वेंटी टू। अब देखो इसमें तो ऑर्डर वाला काम हम थोड़ा पहले ही कर चुके हैं, ये तो वन से बड़ा है तो हाईएस्ट हो गया पी। उसके बाद इन दोनों में आपका ऑर्डर पता है कि सेवन बाय इलेवन वाला उसका नेक्स्ट आएगा, लोएस्ट हम पहले निकाल चुके हैं रोड का, पिछले क्वेश्चन में यही पूछा था उसने, आर। तो पी क्यू आर कहीं पे सीधे दिया हुआ है, ये सी ऑप्शन। तो हमारी आंसर की बन जाती है बी ए सी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये कहानी थी pie chart की। अ, कई बार pie chart दिए रहते हैं इन कॉम्बिनेशन विद टेबल्स और any other form, for example line graph हो गया, ठीक है, अ, बार ग्राफ हो गया, उस तरह से। पर टेक्निकली फ्रेंड बहुत सिंपल होता है। अब आपके सामने कैलकुलेशंस और सेट भी हमने कैट का लिया है, तो इतना कोई टेंशन की बात नहीं है। तो डीआई के सेक्शन में भी फ्रेंड्स इतना मुश्किल काम नहीं है। शायद नंबर क्रंचिंग थोड़ी ज्यादा हो इससे, तो हमारे पास कैलकुलेटर भी तो है इफ नीडेड, ठीक है। अब यहाँ पे तो जरूरत ही नहीं, अब इतनी सिंपल डायरेक्ट कंपैरिजन निकल के आ रहा है, तो नथिंग मच इज नीडेड। पर एक पर्पज और था जो आपको इस क्लास में सिखाना था, how to you know basic information about interpretation and reading of a pie chart. तो आई थिंक वो थोड़ा क्लियर हो गया होगा। तो, अ, कई लोग आप में से डीआई पसंद करते हैं, पर अगर आप एलआर भी पसंद करते हैं तो डीआई को भी अपना दोस्त बनाइए, क्योंकि अगर आपने एलआर के ईजीएस्ट कर लिए तो एलआर के अगले डिफिकल्टी वाले पे जाने से पहले डीआई का भी एक ईजीएस्ट डेफिनेटली होगा, उससे पहले कर लो, ठीक है।
अगर थोड़ा भी कंफर्ट है आपको, फिर एलआर वाले पर अगले मूव कर दे। मतलब ऐसा ना हो कि डीआई का ईजीएस्ट वाला मिस हो जाए, वो भी होना चाहिए, ठीक है, क्लियर। और कई बार इसमें कैलकुलेटर की जरूरत कई बार पड़ जाती है, कई बार नहीं भी पड़ती, कई बार सवाल इतने सिंपल होते हैं और बाय ऑब्जर्वेशन और सिंपल कैलकुलेशन हो जाते हैं, जरूरत नहीं पड़ती, पर अगर है तो आप यूज कर सकते हो आराम से, ठीक है, वो जजमेंट आप ले लीजिएगा। तो ये बात थी LRDI में स्पेशली डीआई का टॉपिक जिसको हम बोलते हैं pie charts. तो आई थिंक कहानी क्लियर हुई होगी। तो अगर ये revision series आपको हेल्पफुल, फायदेमंद लग रही है तो वीडियो लाइक कर दिया करो, do share it amongst your friends, आपके जो भी एस्पिरेंट फ्रेंड्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं, और सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन दबा दीजिएगा एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। Your comments are very valuable to us, honest feedback जो भी कमेंट करेंगे, ठीक है। चलिए अगले वीडियो में मुलाकात होगी आपसे। Thank you, have a nice day, take care.